हेले दोस्तों मैं स्वानिका और आज मैं आपको बताऊंगी लड़कियों के नकरों को कम कैसे करें तो आज के वीडियो से ट्रॉपिक पर है क्योंकि दोस्तों देखू अक्सर यह चीज होती है कि लड़की जो है नकरी दिखाती ही दिखाती है और जहां उन्हें यह पता चल होती है कि कोई लड़का उन्हें लाइक करता है ठीक है तो उसक तो बीडियों में को करना आपको कुछ ऐसे कम बताऊंगी तो बीडियोगी करने से पहले कर भंगें शार करने caveat को करना बंद करना है इन्वेस मतलब कि आप जो भी चीज़ें उनके लिए करते हो जैसे कि आप उनके लिए अवेलिबल रहते हो उनकी एक आवाज पर उनके सामने रहते हो उनके सामने खड़े हो जाते हो या अपनी बिजी टाइम में से उनके लिए टाइम निकालते हो तो जब जैसे लड़के उनके पीछे पागल हैं उन्हें अटेन्शन देते हैं तो इसी अटेंशन को आपको धीरी-दीरे कम करना है जिससे उनixo trend पेrãoने काम होने लगेगे इसके दूसरा काम दोस्तों देखो एक लड़की नक्रीय सकती है ठीक है तो आपको जो है उनके नकरों को जहेलना बंद करना है जैसे कि अगर कोई लड़की आपको नकरे दिखा रही है तो आपको थोड़ा बहुत उसे इग्णोर करना है थोड़ा बहुत अवाइट करना है वह इसंपल के तौर पर कि आपकी क्रश आपके सामते हैं आप चा तो क्या है उसके मन में ये खलबल योगी यार ये बंदा कल तक तो ऐसा कर रहा था और आज ऐसा क्यों नहीं कर रहा है तो क्या उस टाइम पर वह आपके सामने नखरे नहीं दिखाएगी इसके लावाद दोस्तों देखो नखरी दिखाना है का एक कारण यह होता है दोस्तों इसे वह बहुत जादा नखरी दिखाती है क्योंकि उन्हें खुद पर ट्रस्ट होता है वह खुद से प्यार करती है तो अगर आप लड़की के सामने यह चीज़ शो करोगी कि आप भी खुद से प्यार करते हो आपको इतरसे आपके अंदर भी सेल्फ कॉंफरेंट है आप जैसे हो तो इस शीष को देख कर भी लड़की आपको जादा नकरे नहीं दिखाएगी तो आपको जो है लड़की के सामने उसी के जैसा बनना है उसी के अपने अंदर लाना है जिससे वह आपके सामने नकरे कभी नहीं दिखाएगे इसका अगला काम आपको यह काना है कि आ के साथ relationship करना चाहते हैं तो जब आप उसे यह दिखाओगे और अपने ग्रुप में और भी जादा लड़कियों को शामिल करोगे उनसे relationship करोगे जैसे कि friendship करना हो गया तो ऐसा करने से क्या होगा कि आपके options बढ़ेंगे और उस लड़की को लगेगा कि आप अकेले नहीं हो आपके साथ और भी लड़किया हैं जो आपको पसंद कहते हैं आपके साथ जुन्ना उन्हें अच्छा लगते हैं तो ऐसा काम करने के बाद भी जो हैं लड अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में लेंगें